हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल coin India में। दोस्तों जैसे आज आपने थंबनेल देखा होगा, ये आपके सवाल जवाब वाली वीडियो है, कि जो कि दोस्तों आप लोगों ने हैशटैग coin India लगा के इस वीडियो के नीचे कमेंट किया था, जो नेक्स्ट वीडियो थी मेरी, मतलब लास्ट वीडियो, जिसने भी उसमें दोस्तों हैशटैग coin India लगा के ठीक से सवाल पूछा है, उन्हीं लोगों के इसमें रिप्लाई दिए जा रहे हैं जिन्होंने बिल्कुल ठीक से क्लियर लिखा था हैशटैग coin India, ठीक है ना, उसी के रिप्लाई उठा के इसमें दिए जा रहे हैं। आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है अगर आपका इसमें सवाल नहीं आया। और इसमें चार लकी विनर है जो उनका रिप्लाई देने वाला हूँ। अगर आपको भी कोई सवाल पूछना है आप इसी वीडियो के नीचे हैशटैग coin India लिख के पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो दो तीन दिन के अंदर आएगी तो आपका रिप्लाई उसमें दे दिया जाएगा, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहला सवाल किसने पूछा है। तो पहला सवाल पूछा है हमारे सब्सक्राइबर पिंटू सिंह जी ने, हैशटैग coin India सर मेरे पास पाँच रुपये का उन्नीस सौ बानवे का सिक्का है, कुछ अलग मेटल का है। तो ठीक है पिंटू जी, मैंने सुन लिया आपका ये सवाल, ये कुछ अलग मेटल का है। तो इसमें बिल्कुल मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, मगर उससे पहले मैं आप सब सब्सक्राइबर को ये चीज़ बता देता हूँ। देखिए जो भी ऐसे जनरल सर्कुलेशन के लिए कॉइन इशू किए गए थे, छपे थे मतलब, तो इन सबका मेटल जो था सर्कुलेशन के कॉइन वाला का, सबका कॉपर निकलता, वेट नौ ग्राम है, साइज़ इसका तेईस एम एम है, थिकनेस इसकी तीन एम एम है, शेप इसकी राउंड है, ठीक है। बॉम्बे, हैदराबाद, कलकत्ता, Noida mint से इशू किए गए थे। ये भारत के मिंट थी, एक इसमें विदेशी मिंट है एम एम डी मतलब मॉस्को मिंट, ठीक है ना। तो उन्नीस सौ बानवे में बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद मिंट की तरफ से कॉइन आए थे ये प्रकाश में। और आपने बोला है उन्नीस सौ बानवे में आपका कुछ अलग मेटल का है, तो बिल्कुल वो ब्रास मेटल का भी हो सकता है जो कि ओ एम एस की कैटेगरी में आता है। बहुत ही एक्सट्रीमली रेयर कॉइन है वो, क्योंकि दोस्तों जब शुरू करते हैं कॉइन छापना तो उन्नीस सौ बानवे में ये कॉइन चेक हुए थे कि ये कौन से मेटल में आने चाहिए, ठीक है। तो इनके पास एक म्यूल कॉइन बिल्कुल हो सकता है, तो आप मुझे व्हाट्सअप कर देना, व्हाट्सअप नंबर आपके पास होगा, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। ये एरो के माध्यम से इस पर निशान पे क्लिक करके डिस्क्रिप्शन आप पूरा पढ़ सकते हैं। दूसरे चैनल भी है, ऐप भी ग्रुप भी है और इंस्टाग्राम की आईडी भी है, सब उसी में है, तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपका मन है तो, ठीक है। उसमें नंबर है, आप मुझे व्हाट्सअप कर देना, तो मैं चेक करने के बाद बिल्कुल आपको उसमें हेल्प करूँगा। और नीलामी ऑक्शन में हाउस में भी वो मैं आपकी सेल करवाने में मदद करूँगा अगर वो ओ एम एस कॉइन है तो। वैल्यू मैं उसकी ऐसे नहीं बता सकता बिना चेक करे। अब आपके पास फाइव रुपीज़ के ऐसे कॉइन भी हो सकते हैं, ये देखिए एक बार, ये देखिए उन्नीस सौ बानवे में जो कि अलग अलग कैटेगरी के कॉइन आए थे, मतलब मैं बताना चाहूँगा इसमें सिक्योरिटी एजेस, ठीक है। एक स्मॉल डॉट के साथ है लेजेंड लाइन, और एक है इसमें बिग डॉट के साथ, ठीक है ना, लार्ज डॉट बोलते हैं उसको। ये सिक्योरिटी एजेस में आपको देखने को मिलेगी।
अलग अलग सिक्योरिटी एजिस से मतलब इसमें कुछ स्मूथ भी है, कुछ रेडेड है, तो हर एक की अलग अलग सन के हिसाब से उसको चेक करना पड़ेगा कौन से सन में कौन से एजिस का इस्तेमाल हुआ था और कौन से गलती से छपे हैं। ये चीज़ देख के पता लगता है कॉइन की वैल्यू है या नहीं है, ठीक है। तो ये बहुत लंबा पीरियड चला था इसका, उन्नीस सौ बानवे से 2004 तक ऐसे कॉइन आए थे फाइव रुपीज़ के। तो ये सब चीज़ देखिए दोस्तों, एक वीडियो में पॉसिबल नहीं है। वैसे मैंने पूरी कोशिश करके आपके लिए एक वीडियो में पॉसिबल देखे, जितना हो सका उतना मैंने एक्सप्लेन करा था। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो ऊपर आई बटन पे आपको क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। नहीं तो दोस्तों चैनल पे बहुत सारी वीडियो है जो कि आप ये सब देख रहे हैं, लगी आ रही है। आप न्यू सब्सक्राइबर है तो बिल्कुल दोस्तों चैनल पे आप विजिट करा है तो दोस्तों पूरी वीडियो देख लेना, आराम से देखना एक एक करके, आप अपने कॉइन को उससे मैच करना। काफ़ी एक्सट्रीमली मैंने जानकारी देता हूँ जो आपको हर एक चैनल पे देखने को नहीं मिलेगी। एक वीडियो में ही जितनी भी उसके कॉइन के ऊपर होती है सारी जानकारी मैं देने की कोशिश करता हूँ अपने चैनल पे। जो भी कॉइन में ख़ास बात होती है तो मैं एक ही वीडियो में आपको ज़्यादातर बता ही देता हूँ। तो ये आप देख लीजिए एजिस, आपको ये स्क्रीनशॉट ले लेना, फ़ोटो आप खींच लीजिए। तो इसमें मैं ये सवाल जवाब वीडियो है, ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा क्योंकि औरों का भी रिप्लाई देना है, वीडियो लंबी हो जाएगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कवर करते हैं किसका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है लोकेश वर्मा जी ने, hashtag coin media, my name is Lokesh Verma, ये यूपी से हैं और इनका जो क्वेश्चन पूछा है इन्होंने वन रुपीज़ उन्नीस सौ पचास का फाइन कंडीशन में है, करंट मार्केट प्राइस जानना चाहते हैं। तो ठीक है लोकेश जी, मैं आपका बता रहा हूँ, देखिए आप, आपके पास 1950 का ये वाला कॉइन होगा वन रुपीज़ का, जो कि मेटल इसका पूरा निकल में है, वेट इसका साढ़े ग्यारह साढ़े ग्यारह ग्राम है, साइज़ इसका तीस एम एम है, थिकनेस इसकी two point six five M M है, शेप इसकी राउंड है, ठीक है। ऐसे सेम कॉइन उन्नीस सौ चौवन में भी निकले थे और 1950 में भी। मेटल सब कुछ सेम है, मगर उन्नीस सौ चौवन का है वो रेयर कैटेगरी का कॉइन है। वैल्यू आज की डेट में उसकी यूएनसी में पच्चीस सौ रुपये प्लस चल रही है। अगर कॉइन घिसा हुआ है तो आठ सौ से हज़ार पंद्रह सौ के बीच में भी बिकता हुआ दिख रहा है, ठीक है ना। तो जो 1950 का आपने पूछा है यूएनसी कंडीशन में बिल्कुल चमचमाता हुआ सिक्का तीन सौ रुपये का बिकता है आज की डेट में, और आपने फाइन कंडीशन बताया है तो वो भी आपका टू हंड्रेड रुपीज़ का आराम से सेल हो सकता है, ठीक है लोकेश जी, आपका रिप्लाई मिल गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कवर करते हैं किसका है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है महेंद्र जी ने, हैशटैग मीडिया, सर मेरे पास उन्नीस सौ सैंतालीस का हाफ रुपीस है, जॉर्ज फाइव किंग का O M S brass metal का बता रहे हैं और ये इसकी मार्केट प्राइस भी जानना चाहते हैं और बोल रहे हैं गुड इन्फॉर्मेशन। तो थैंक यू सर, आपने पूरी वीडियो वॉच करी है इसका मतलब। और ये आपके पास आपका जो सवाल आपने पूछा है, ये आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं इस टाइम हाफ रुपीज़ के कॉइन, ठीक है, जो जनरल सर्कुलेशन के लिए इशू किए गए थे ईस्ट इंडिया की तरफ से। वो मेटल सबका है निकल, वेट है इसका लगभग 5.8 ग्राम और साइज़ है इसका 24 एम एम, थिकनेस इसकी 1.64 एम एम है, शेप इसकी राउंड है, ठीक है। ये बॉम्बे मिंट की ही तरफ से इशू किए गए थे हाफ रुपीज़, जो कि काफ़ी करोड़ों की तादाद में छपे गए थे 1946 और उन्नीस सौ सैंतालीस में, ठीक है। ये बिल्कुल ही नॉर्मल वाले हैं, आराम से आपको मिल सकते हैं किसी भी डीलर के पास या किसी भी एग्जीबिशन के बाहर जो भी स्टॉल लगाते हैं वहाँ पे सबको आपको ये आराम से मिल जाएंगे। तो नॉर्मल कैटेगरी के कॉइन होते हैं, वैल्यू ज़्यादा से ज़्यादा पचास रुपये हैं यूएनसी कंडीशन में। और आपने बोला है ब्रास का आपके पास कॉइन है पूरा, तो वो ओ एम एस की कैटेगरी में कॉइन आता है। आप उसकी नीलामी करवाइए ऑक्शन हाउस में, तभी उसकी एग्जैक्ट वैल्यू निकल के आएगी। क्योंकि देखिए ऐसे जो है ब्रास के भी वन रुपीज़ भी देखे हैं मैंने और हाफ रुपीज़ भी देखे हैं, आना भी देखा है, ठीक है ना। ये सब जो भी होते हैं ब्रास के, इसकी आपको ऑक्शन नीलामी करवानी पड़ेगी, तभी इसकी एग्जैक्ट वैल्यू निकल के आएगी। और आपको व्हाट्सअप नंबर ये शो हो रहा है, इस पर आप मुझे एक बार भेज देना। नीलामी ऑक्शन हाउस में मैं इसकी बात करके एक बार आपको कंफर्म कर दूंगा कि वैल्यू कितनी होनी चाहिए, ठीक है महेंद्र जी। मैंने आपका रिप्लाई कर दिया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कवर करते हैं, किसने पूछा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है संजय कुमार जी ने, हैशटैग coinhubindia आए है उन्नीस सौ बानवे टू रुपीज़, तो ये इसकी कीमत जानना चाहते हैं, करंट मार्केट वैल्यू क्या चल रही है, ठीक है संजय कुमार जी। थोड़ा सा ठीक से लिखिए, एकदम चिपका चिपका के आपने लिखा हुआ है, स्पेस दीजिए। और अब मैं इनके पॉइंट पे सवाल पे आता हूँ। उन्नीस सौ बानवे का जो आपने पूछा है, आपने इसमें मिंट भी ओपन नहीं की है। टू रुपीज़ में उन्नीस सौ बानवे का Noida mint का रेयर कैटेगरी का कॉइन है, जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं इस टाइम। ये जनरल सर्कुलेशन के लिए इशू किए गए थे सारे कॉइन। कॉपर निकल इसका मेटल है, वेट इसका छः ग्राम होगा, साइज इसका अट्ठाईस एम एम है, थिकनेस इसकी one point nine three M M है और इलेवन कॉर्नर शेप है इसकी। ऐसे कॉइन आपने प्रकाश में देखे होंगे बम्बई, हैदराबाद, कलकत्ता, Noida mint से, और इसमें विदेशी मिंट का भी इस्तेमाल किया गया है, चार विदेशी मिंट भी है, ठीक है। उन्नीस सौ बानवे में बम्बई, कलकत्ता, हैदराबाद और Noida mint की तरफ से कॉइन आए थे। इसमें सिर्फ और सिर्फ जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं Noida mint ही है जो रेयर कैटेगरी की है। देखिए आप ये देख रहे हैं इस टाइम, इसमें लोयन को आप देखेंगे एरो के माध्यम से देखिए घिसा हुआ है, तो ऐसे कॉइन ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ से सात सौ रुपये के बीच में बिकते हैं, ठीक है। अब जो अच्छी कंडीशन के होते हैं, ये दूसरा कॉइन आप देख लीजिए, ठीक है। ये वाले कॉइन के आराम से आपको एक हज़ार से ग्यारह सौ रुपये मिल सकते हैं।
अगर ये और भी अच्छी कंडीशन का होता, मतलब यू एन सी बोल सकते हैं, बी यू एन सी भी बोल सकते हैं, बिल्कुल एकदम साफ दिख रहा है, एकदम साफ सुथरा कॉइन है, जो सर्कुलेशन में इशू ही नहीं किया गया, उसके आपको 1500 से 1700 रुपये के बीच में भी आसानी से मिल सकते हैं। ठीक है, ये इसकी आज की मार्केट की करंट वैल्यू चल रही है। मेन कंडीशन होती है दोस्तों, कंडीशन जितनी अच्छी होगी कॉइन की उतनी अच्छी आपको वैल्यू मिल सकती है, नो डाउट। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर ज़रूर करना मेरी वीडियो को, जो आधा ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों लोगों में पहुंचेगी आप लाइक करेंगे तो, और शेयर करेंगे तो और भी बढ़िया है, और लोगों का भी भला हो जाएगा। ठीक है, ग्रुप में, एफबी ग्रुप में, व्हाट्सअप ग्रुप में आप ये शेयर पे क्लिक करके कॉपी लिंक करके शेयर कर सकते हैं आसानी से। तो आपको भी कोई सवाल पूछना है, आपका नहीं आ पाया किसी कारण, तो आप ठीक से लिख देना, हैश टैग coin India, अपना रिप्लाई आगे लिख देना सवाल, तो बिल्कुल मेरा आपका रिप्लाई की कोशिश रहेगी कि इस वीडियो के अंदर नेक्स्ट वीडियो में आपका रिप्लाई मैं दे दूं। ठीक है, तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Okay bye, take care.